Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, आज आपके साथ चर्चा होने जा रही है हमारी आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम के विषय में, जिसका नाम है दैनिक राशिफल। प्रिय साथियों, ये जो दैनिक राशिफल है, जैसा कि आप जानते हैं, सबसे पहले हम आपको पंचांग की ही जानकारी दिया करते हैं और पंचांग की जानकारी देने के पश्चात हम आपको दैनिक राशिफल के विषय में बताया करते हैं। तो साथियों, आज भी हम कुछ ऐसा ही कर रहे हैं और बताना चाहते हैं कि ये पंचांग और आपका दैनिक राशिफल, ये दोनों दिनांक 16 मई सन 2024 दिन गुरुवार, विक्रम संवत 2081 के हैं। ये हिंदी का महीना वैशाख का महीना चल रहा है, पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष और तिथि होगी आज अष्टमी। नक्षत्र रहेगा मघा, योग होगा ध्रुव और करण होगा बव। राशि रहेगी आज सिंह। कहने का भाव है कि चंद्रमा पूरे दिन अपनी मित्र राशि सिंह में ही करेंगे संचार। राहु काल की जो समय अवधि है वह आज दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर शाम तीन बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगी और जो अभिजीत मुहूर्त का शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर चौवालीस मिनट तक रहेगा। और इसके अतिरिक्त जानकी सीता जी की जयंती है आज और श्री माँ भगवती बगलामुखी जी की भी जयंती है। और इसके अतिरिक्त गंडमूल जो है वो आज शाम को छः बजकर चौदह मिनट पर समाप्त हो जाएंगे। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब करेंगे चर्चा आपके साथ आपके अपने दैनिक राशिफल के विषय में और जानेंगे कि आप मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक सभी बारह राशियों के जो जातक हैं उनका आज 16 मई 2024 दिन गुरुवार कैसा जाने वाला है ग्रह गोचर की वर्तमान स्थिति के आधार पर। तो प्रिय साथियों, आज आरंभ करते हैं मेष राशि से, यानी कि जिनका एरीज साइन है। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि आप अपने जो भी कार्य हैं बहुत ही बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से पूरे करेंगे आज के दिन। और इसी के साथ साथ आपके अंदर एक रोमांस भी रहेगा, रोमांच। आपका जो माइंड है, आपका जो दिमाग है, वो पूरी तरह से रोमांचकारी रहेगा और आप काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में भी रहेंगे। क्यों रहेंगे? जैसा कि मैंने अभी कल भी बताया था आपको, आपके जब मैं राशिफल की बात कर रहा था कि ये जो समय है अभी आपके वैवाहिक सुखों का आनंद लेने का है, तो आप भरपूर तरीके से वैवाहिक सुखों का आनंद आज भी लेने वाले हैं और अपने जीवन साथी के साथ भी बहुत अच्छे पल अपने वैवाहिक जीवन के बिताने वाले हैं। और आप इतना ही नहीं, उनके साथ कहीं घूमने जाने का भी, आने का भी प्रोग्राम बना सकते हैं, किसी रात में कहीं डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम बना सकते हैं, किसी रेस्टोरेंट, किसी होटल आदि में। और प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका भी आपके ऊपर पूरा आशीर्वाद है, बना हुआ है। लेकिन जो हमारे स्टूडेंट्स हैं मेष राशि के, उनके लिए यूँ तो जो उनकी एजुकेशन है, जो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं वो, उसमें सामान्य से मध्यम परिणामों की प्राप्ति होने के योग बने हुए हैं, लेकिन अगर आप और अधिक परिश्रम करेंगे तब जाकर के आपको कुछ मध्यम से ऊपर परिणाम प्राप्त होने की भी संभावना से इनकार हम नहीं करते। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा प्रयास अधिक करने होंगे, अपना समय पढ़ाई में थोड़ा अधिक देना होगा अगर आप चाहते हैं कि कुछ और बेटर रिजल्ट्स की प्राप्ति आपको हो। साथ में जो उपाय हम आपको बताएंगे वो उपाय भी आप अवश्य करें तो उससे भी आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा, काफ़ी सपोर्ट मिलेगा। तो प्रिय साथियों, जैसा मैंने कहा, आपका जो कार्य क्षेत्र है, वर्क प्लेस है, वहाँ से भी आपके लिए अच्छे समाचारों की प्राप्ति आपको होगी। और थोड़ा सा सुखों में कमी के संकेत हैं आज के दिन, यानी कि सुख और एक तरीके से जो आ, सुखों में कमी जो इसलिए है कि भाई आपका जो ध्यान है वो थोड़ा सा दूसरे कार्यों में अधिक रहेगा, तो सुख सुविधाएं होते हुए भी आप उनका लाभ नहीं ले पाएंगे पूरी तरह से। प्रिय साथियों, उपाय आज के दिन आप क्या करें, वट वृक्ष पर जल चढ़ाएं और जो वहाँ की गीली मिट्टी है उससे तिलक करें, यही आपके लिए आज का उपाय है। आगे बात करते हैं जो हमारे वृषभ राशि के जो हमारे मित्र हैं, यानी कि जिनका टॉरस साइन है। प्रिय साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज के दिन यूं तो आपकी मात, माता का, जो आपकी माता हैं, अगर वो हैं तो उनका प्यार और आशीर्वाद आपको मिल रहा है, लेकिन कोई ना कोई बात ऐसी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर शनि की दृष्टि के कारण, शनि की दृष्टि जो पड़ रही है उसके कारण कुछ ना कुछ ऐसा बीच में हो सकता है कि किसी बात पर आपके विचार उनसे ना मिलें या उनके विचार आपके साथ मैच ना करें। लेकिन आप उनके साथ बहस में ना पड़ें, कोई भी आर्गूमेंट ना करें। माता का अगर हो सके तो सम्मान जरूर करें, जहाँ तक भी हो सकता है, जितना भी हो सकता है, तभी आपको सुख सुविधाओं का भी लाभ प्राप्त होगा अगर उनका आशीर्वाद आपके साथ है, और दूसरे कार्यों में भी आप पूर्ण रूप से सफल होंगे। जहाँ तक आपके एक तरीके से मैं आपसे बताऊं कि अगर इनकम की बात करें, धन के आगमन की आपसे बात करें, तो देखिए धन के आगमन को लेकर के तो हमने कल भी आपसे कहा था, जब हम 15 मई का राशिफल आपसे बात कर रहे थे कि थोड़ी समस्या बनी हुई है, कमी है, तो उसके लिए उपाय भी आपको दिए गए हैं, वो भी उपाय आप रेगुलर बेस पे करते रहिए। और अभी भी हम आपको बता रहे हैं कि यूँ तो बहुत अच्छे राजयोग भी बने हुए हैं आपके कुंडली में, उनका भी कहीं ना कहीं शुभ प्रभाव आपके जीवन में पड़ रहा है, जैसे कि वर्क प्लेस में।
वर्क प्लेस में आप पूर्ण रूप से सक्सेस रहेंगे और आपका ही एक तरीके से सभी जगह प्रभुत्व छाया रहेगा। आप अपने काम के लिए, अपनी अपने ज्ञान के लिए काफ़ी सम्मान प्राप्त करेंगे आज के दिन। हाँ, स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए जो समस्याएं हैं वो ज़रूर हैं, तो उसके लिए हमने आपको उपाय दिए हुए हैं। वो उपाय जो कल भी हमने आपको दिया था वही उपाय आप रिपीट करें। और दूसरा उपाय एक आप और कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि देखिए, छोटी-छोटी कन्याओं को दूध अगर आप खिलाएंगे, पिलाएंगे तो छोटी-छोटी छः से नौ वर्ष तक की कन्या जो होती हैं उनको आप दूध पिलाएं। ऐसा करने से आपके सुखों में वृद्धि होगी, मात्र स्नेह आपको बराबर मिलेगा और आपके जो कार्य रुके हुए हैं, जहाँ पर बाधाएं आ रही हैं, वो भी पूरे होंगे। अब आगे बात करते हैं जो हमारे मिथुन राशि के जातक हैं। तो मिथुन राशि के जातकों यानी कि जिनका जेमिनी साइन है, प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि चंद्रमा की जो स्थिति है वो तृतीय भाव में है, सिंह राशि में है। कहने को तो मित्र के घर में है, लेकिन शनि से दृष्ट है। अब क्योंकि शनि से दृष्ट होने के कारण अगर आप कोई छोटी दूरी की यात्राएं करते हैं तो उसमें इतना लाभ आपको नहीं मिलेगा जितना मिलना चाहिए था, उसमें कमी रहेगी और थोड़ी पराक्रम में भी कमी अवश्य रहेगी आज के दिन। प्रिय साथियों, दूसरी ओर जो आप अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के अपने एक तरीके से चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, कठिनाइयाँ फेस कर रहे हैं, परेशानियाँ उठा रहे हैं, वहाँ पर भी थोड़ी सी दिक्कत परेशानियों का सामना आपको करना पड़ रहा है। लेकिन मैं आपसे बताना चाहूँगा कि ये क्योंकि भाग्य का आपको सपोर्ट ज़रूर मिल रहा है, बेशक चाहे आपके लिए चैलेंजेस अलग-अलग फील्ड्स में क्यों ना हो, परेशानियाँ क्यों ना हो, लेकिन क्योंकि भाग्य आपके साथ है और क्योंकि भाग्य का सपोर्ट भी आपको मिल रहा है, तो आपके जितने भी ये इस तरीके के कार्य हैं जिनमें आपको बाधाएं आ रही हैं या आप ऐसा मान करके चल रहे हैं कि मेरे लिए कुछ ज़्यादा बड़ी समस्या हो सकती है या हो रही है, तो ऐसा दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिए। जब भाग्य का साथ होता है ना, तो बिगड़े हुए कार्य भी बनते हैं और आप मिथुन राशि के जातकों के लिए भी कुछ इसी प्रकार के संकेत हम ग्रहों के द्वारा देख पा रहे हैं। इनकम आपके लिए बहुत अच्छी है, इनकम आपके हाथों में आ रही है और इनकम के साथ साथ आप थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत अवश्य अपनी सेविंग भी कर पाएंगे अपने पैसे की, या इन्वेस्ट करना चाहेंगे कहीं अच्छी जगह पर तो वो भी कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं, थोड़ा कम मात्रा में ही सही, लेकिन अवश्य करेंगे। तो प्रिय साथियों, मैं आपको उपाय जो आपको बताने जा रहा हूँ, आप सिर्फ इतना उपाय करें कि चांदी के पात्र में, चांदी के पात्र में जल ले लें, गंगा जल लें, उसमें चावल मिलाएं, अक्षत, और उसमें मिश्री मिला लें, दूध मिला लें, गाय का हो तो बहुत अच्छा है, कच्चा दूध, और फिर वो आप चंद्रमा को अर्घ देना है। और चंद्रमा को भी अर्घ तब देना है जब चंद्रमा उदित हो, उदय हो।
तो प्रिय साथियों, ये आप उपाय करें तो आपके पराक्रम में भी वृद्धि होगी, भाग्य में भी वृद्धि होगी, आप जो भी छोटी मोटी दूरी की यात्राएं तय करेंगे उनका भी लाभ आपको प्राप्त होगा। साथ ही जो हमारे मिथुन राशि के जातक हैं, अगर माँ दुर्गा की पूजा भी साथ में अवश्य करते हैं तो निश्चित रूप से सारे संकट आपके दूर होंगे। अब बात करते हैं कर्क राशि के, यानी कि जिनका कैंसर साइन है। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, आप जो अपने कर्क राशि के मित्र हैं, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति जो है वो सेकंड हाउस में है, आपके द्वितीय भाव में है, और वहाँ पर चंद्रमा होने से निश्चित रूप से धन का संचय तो आपके द्वारा जरूर होगा आज के दिन, और धन का आगमन भी होगा साथियों। धन का आगमन के साथ साथ धन का संचय भी बहुत अच्छी मात्रा में करेंगे, लेकिन जितना प्लानिंग करके चलेंगे कि मुझे इतना धन संचय करना है या इतना इन्वेस्ट करना है, उसमें थोड़ा कमी के संकेत जरूर हैं। और साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि मित्रों, जो आपके परिजन हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके साथ भी जो आपका थोड़ा कुछ मतभेद या मनभेद, थोड़ा ऐसी स्थिति बनी हुई थी, निश्चित रूप से उसमें भी एक तरीके से कुछ इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा और आपके और उनके बीच के जो संबंध हैं उनमें जो तनाव है वो भी काफ़ी हद तक दूर होगा। अगर आप मिल बैठ करके बातचीत के द्वारा सारी चीज़ों को हल करने की कोशिश करेंगे तो बहुत आसानी से कर भी लेंगे। उपाय आपके आज के दिन कर्क राशि के जातकों के लिए क्या बनता है? मेरे प्रिय साथियों, मैं आपसे बस इतना ही कहूँगा कि देखिए, कार्य क्षेत्र में तो आप सक्सेस हो ही रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है वहाँ, आपको बहुत अच्छा आपका चल रहा है, चाहे आप व्यापार कर रहे हैं या, या रोजगार कर रहे हैं, तो आपके कार्य क्षेत्र से संबंधित तो सफलता प्राप्ति के योग बन ही रहे हैं और धन प्राप्ति के भी योग बने हुए हैं। और मैंने जितनी बातें बताई, बस थोड़ा सा भाग्य में अवरोध जरूर है कि जो काम समय पर बनना चाहिए उसमें थोड़ा डिले या थोड़ा विलंब के साथ पूरे हो रहे हैं, और ऐसा ही होंगे भी आज के दिन। तो उसमें उसके लिए जो हमने आपको उपाय अभी देने जा रहे हैं वो उपाय आप ज़रूर करें प्रिय साथियों। अगर आप उन उपायों को करते हैं तो निश्चित रूप से आपके लिए बहुत ही एक तरीके से अच्छा रहने वाला है। मैं आपसे बस इतना कहूँगा कि देखिए, आप राहु के मंत्रों का जप करिएगा और कुछ नहीं करना, और ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः, इसकी तीन माला आप आज के दिन करें, आगे भी करेंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा, आपके भाग्य में वृद्धि होगी अगर आप इसको परमानेंटली अभी करते हैं लंबे समय तक। मैं तो कहता हूँ इस उपाय को करते रहिए। आगे बात करते हैं सिंह लगन राशि के जो सिंह राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका लियो साइन बनता है। तो साथियों, आपके जो चार्ट में मैं देख पा रहा हूँ कि चंद्रमा की जो स्थिति है आपके लगन भाव में आने से आपके चेहरे पर तो एक तेज और आकर्षण तो रहेगा, निश्चित रूप से रहेगा। और जो कुछ परेशानियां आपके दिमाग में चल रही थी या नकारात्मक भाव पैदा हो रहे थे, विचारों की उथल पुथल हो रही थी, आप थोड़ा डिस्टर्ब महसूस कर रहे थे अपने आप को, निश्चित रूप से अब उसमें कमी आएगी। और कहीं ना कहीं चिंता तो अवश्य अभी भी करेंगे आप, मेरे मना करने के बाद भी करेंगे। हालांकि चंद्रमा बैठे हुए हैं यहाँ, लेकिन चंद्रमा भी जो है वो दृष्ट हैं शनि द्वारा, तो कहीं ना कहीं अभी भी निराशा किसी बात को लेकर के या चिंता जरूर आप करेंगे, जबकि करने की कोई यहाँ पर आवश्यकता दूर दूर तक नहीं है। हम आपसे यही बोल रहे हैं कि ना करें, कुछ नहीं होगा, लेकिन वो फिर भी आप कुछ थोड़ा बहुत ज़रूर करेंगे, टेंशन भी लेंगे थोड़ी बहुत, ये भी तय है, ये हम जानते हैं हमारे मना करने के बाद भी। तो लेकिन पहले से आज के दिन टेंशन कम होगी, ये भी बात है। जो इधर उधर की बातें ज़्यादा दिमाग में घूम रही थी वो कम रहेंगी। और साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, दूर दराज की यात्राएं भी जो हैं अगर आप करते हैं तो उनसे भी एक तरीके से मिले जुले परिणामों की प्राप्ति के योग बने हुए हैं। मतलब ना कोई ज़्यादा बेनिफिट होगा, ना कोई बहुत नुकसान होने वाला है, मिले जुले परिणामों की प्राप्ति आप कर लेंगे। और मातृ स्नेह आपको बराबर मिलता रहेगा। और मातृ स्नेह के साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि उनका प्यार, उनका आशीर्वाद भी आपको मिलेगा और आपके कार्य क्षेत्र से संबंधित भी काफ़ी अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग बन रहे हैं। हाँ, स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा ये है कि उनको अभी परिश्रम की आवश्यकता है, अभी उनको परिश्रम लंबे समय तक करना पड़ेगा अपनी पढ़ाई को लेकर के। अगर आप चाहते हैं कि आपके जो रिजल्ट्स हैं वो हमेशा ही अच्छे आएँ, आपके अनुकूल आएँ, तो उसके लिए फिर परिश्रम अधिक करना पड़ेगा, अपनी पढ़ाई पर फोकस आपको अधिक करना पड़ेगा। वैसे आप अगर चाहते हैं कि और अच्छे रिजल्ट्स आएँ आपके लिए आज के दिन, तो आज के दिन आप केले के वृक्ष की पूजा करें। केले के वृक्ष की पूजा करेंगे तो आपके कार्य क्षेत्र से संबंधित भी परिणाम अच्छे प्राप्त होंगे, स्टूडेंट्स को भी अपनी एजुकेशन से रिलेटेड अच्छे परिणामों की प्राप्ति जरूर होगी। और मेरे साथियों, मैं आपसे बता दूं कि एक गुरु के लिए तो केले के वृक्ष की पूजा आवश्यक है आपके लिए। साथ ही दूसरा उपाय जो आपको करना है, दूसरा उपाय करना है कि हनुमान जी की पूजा अवश्य करें, हनुमान चालीसा का पाठ भी अवश्य करें। और अगर नित्य प्रतिदिन कर सकते हैं आप सिंह राशि के जातक तो आपके लिए बहुत अच्छा। आगे बात करते हैं कन्या राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका विर्गो साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि धन का आगमन आपके लिए है, जरूर है, लेकिन उससे ज़्यादा, उससे अधिक व्यय की भी, खर्च की भी संभावना बन रही है। तो आप जो भी खर्चा करें आज के दिन बहुत सोच समझ करके करें और किसी भी कहीं पर भी बिना सोचे धन का व्यय ना करें। अगर आपने बिना सोचे समझे अपने धन का धन को खर्च किया तो आने वाले समय में जब एक्चुअल में आपको ज़रूरत महसूस होगी, उस समय पर आपको जब धन की आवश्यकता होगी और धन की कमी होगी आपके लिए, तो आप परेशानी में पड़ सकते हैं। तो इसलिए धन से आगमन से ज़्यादा खर्चे के योग बने हुए हैं, तो आप अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें, हम आपसे इतना ही कहना चाहेंगे। लेकिन दूसरी ओर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा प्रिय साथियों कि मित्रों के साथ कहीं आप दूर दराज की यात्रा पर भी जा सकते हैं, उनके साथ कहीं दूर जाने का प्रोग्राम भी बन सकता है। और स्वास्थ्य आपका निरंतर उसमें इम्प्रूवमेंट आपको दिखेगा। अगर पहले से कोई तकलीफ थी तो उसमें सुधार होते हुए भी आप महसूस करने वाले हैं। वैवाहिक जीवन में भी सुख संतोष बना रहे, सुख शांति बनी रहे, उसके लिए जो हमने आपको उपाय बताए हैं, पंद्रह तारीख के डेट में जो उपाय बताए वो तो करने ही हैं। इसके साथ साथ आप नित्य प्रतिदिन अगर चाहते हैं कि वैवाहिक सुखों में वृद्धि हो, वैवाहिक सुखों की प्राप्ति हो, तो स्नान करने वाले जल में आप इत्र मिला करके या लाल चंदन एक चुटकी मिला करके आप स्नान करें। और साथियों, दूसरा उपाय आपको बताने जा रहे हैं। दूसरा उपाय, प्रातः काल उठ करके माता की चरण जरूर छुएं, उनका आशीर्वाद लें। ये दूसरा उपाय है नित्य प्रतिदिन। आगे बात करेंगे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका लिब्रा साइन बनता है। तो साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि देखिए, जो धन के आगमन में आपके लिए थोड़ा रुकावट, बाधा या कमी का आप अनुभव कर रहे थे, निश्चित रूप से आज के दिन आपको धन का प्राप्ति के योग बन रहे हैं। बेशक चाहे ज़्यादा ना हो, लेकिन कम मात्रा में ही हो, लेकिन धन का आगमन आप आज के दिन आपके लिए निश्चित रूप से रहने वाला है। साथ ही थोड़ा बहुत सहयोग आप मित्रों का भी जरूर पाएंगे। अगर आपके मित्रों से आपको कुछ अपेक्षा है, किसी प्रकार की सहायता आप उनसे मतलब चाहते हैं, तो वो भी आपको आज के दिन उनसे जरूर मिल सकती है। साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए, जो तुला राशि के जातक हैं, आपके बस थोड़ा सा इतना ही है कि विरोधी जो हैं वो आपके ऊपर हावी होने की कोशिश कर रहे हैं और वो हावी ना हो उसके लिए हम आपको उपाय बताएंगे। अचानक कोई पदोन्नति का भी योग बन रहा है कि हो सकती है आपकी पदोन्नति अचानक, या कोई अच्छा आपके वर्क प्लेस से कोई अच्छा समाचार आपको, जिससे आपका मन प्रसन्न हो सकता है, ऐसा भी कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। और प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, छोटी दूरी की यात्राएं भी अगर आप करते हैं तो वो भी आपके लिए सुखद रहेंगी, लाभकारी रहेंगी। और घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ भी आपका सामंजस्य, तालमेल अच्छा बना रहेगा और पैसे को कहीं अच्छी जगह संचय भी आप कर पाएंगे। बस थोड़ा शत्रुओं से सावधान रहिए, विरोधियों से सावधान रहें। आप तुला राशि के जो हमारे मित्र हैं, स्टूडेंट्स भी अच्छा करेंगे आज के दिन। स्टूडेंट्स को अच्छा रिजल्ट्स मिलने की पूरी पूरी संभावना है और वैवाहिक जीवन भी आपका सुखद है आज के दिन। तो प्रिय साथियों, उपाय आज के दिन आप क्या कीजिएगा? उपाय आज के दिन आपको ये करना है कि भगवान शंकर जी पर जल चढ़ा करके और काले तिल ऊपर से चढ़ाने हैं और ओम नमः शिवाय का 108 बार वहीं बैठ करके जाप करना है, धूप दीप करना है। ये आपको कार्य करना है।
प्रिय साथियों, आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका स्कॉर्पियो साइन बनता है। तो आपके लिए मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, जो अभी तक थोड़ी समस्याएं आप फेस कर रहे थे, प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे अपने वर्क प्लेस में, कार्य क्षेत्र में, कुछ दुविधाएं थी, कुछ परेशानियां चल रही थी, निश्चित रूप से आज के दिन उसमें कमी होते हुए आप महसूस करेंगे कि भाई जितनी परेशानियां थीं या कुछ आ रही थी, बार-बार एक परेशानी हम सही करते थे, उससे उससे उसको सॉल्व करते थे एक प्रॉब्लम को, तभी दूसरी प्रॉब्लम सामने आ जाती थी, ये सिलसिला बना हुआ था। लेकिन आज के दिन आपको अपनी उन सभी ऐसी प्रॉब्लम्स में काफ़ी हद तक सुकून और शांति प्राप्त होगा। और आज के दिन आप अपने कार्यों से, जो भी वर्क प्लेस पे आप अपने कार्य करते हैं, जो भी आप जिम्मेदारियां जो आपके ऊपर हैं वो पूरी करते हैं, उससे ना कि आपके सीनियर्स या आपके जूनियर्स या आपके कलीग्स प्रसन्न होंगे, आपको स्वयं को भी सेटिस्फैक्शन रहेगा कि मैंने आज जो किया है बहुत अच्छा करके आ रहा हूँ घर। तो ये एक संतुष्टि आपको कहीं ना कहीं ज़रूर रहेगी आपके मन में। और आपका जो पराक्रम है, जो आपका एनर्जी लेवल है, वो भी आज के दिन बहुत अच्छा रहेगा, ये भी हम आपसे बता दें। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि थोड़ा सा वृश्चिक राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए पढ़ाई को लेकर के थोड़ी समस्या बनी हुई दिखती है कि आपके लिए समस्या बन रही है। और यूँ तो हायर स्टडीज़ जो कर रहे हैं, थोड़ी बहुत उनको भी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी अगर चाहते हैं कि अनुकूल परिणामों की प्राप्ति आपको होती रहे। तो हमने वृश्चिक राशि के जातकों को, स्टूडेंट्स को विशेष रूप से बताया हुआ है कि आप माँ सरस्वती जी की पूजा निरंतर करें, नित्य प्रतिदिन करें, माँ सरस्वती चालीसा का पाठ कर लें और माता की आरती करें, माँ सरस्वती जी की, हनुमान जी की पूजा करें। जितना भी हो सकता है आप हनुमान जी को प्रसन्न करें, उनकी भक्ति करें, तो आपके सारे कष्ट दूर होंगे। और वृश्चिक राशि के जो ऐसे हमारे जातक हैं जिनको थोड़ा धन के मामले में अभाव महसूस कर रहे हैं, धन की कमी महसूस कर रहे हैं, तो वो भी कहीं ना कहीं उनको भी इसका जो उपाय हम दे रहे हैं, दिए हैं, इनका लाभ इनकम के आगमन के रूप में भी मिलेगा। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि अब धनु राशि के जो हमारे मित्र हैं आगे, उनके विषय में बताएंगे, बात करेंगे, यानी कि जिनका सेजिटेरियस साइन बनता है, तो आपके लिए बताना चाहेंगे कि देखिए, चंद्रमा की स्थिति आपके भाग्य भाव में आने से तो जो भाग्य में अवरोध पैदा हो रहे थे और आप खुद भी स्वयं भी ये बात महसूस कर रहे थे कि भाई मेरा लक मेरा साथ नहीं देता, मैं तो कोशिश करता हूँ आगे बढ़ने की, अपने कार्यों को अच्छे ढंग से पूरा करने की, एफिशिएंटली मैं वर्क करता हूँ, यही सोच करके भाई बेटर रिजल्ट्स मुझे मिले, मेरे को एक एप्रिसिएशन भी मिले, मेरे मेरे को प्रमोशन भी मिले, और भी कुछ चीज़ें जीवन से जुड़ी हुई जो बेहतर होती हैं वो मुझे प्राप्त हों। लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा था, उसमें कहीं ना कहीं आपको निराशा हाथ लग रही थी। लेकिन अब आज चंद्रमा की स्थिति है तो चंद्रमा कुछ ना कुछ आपके भाग्य में वृद्धि भी जरूर कर रहे हैं और जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनको भी कुछ बेहतर परिणाम चंद्रमा जब जाएंगे यहाँ से देते हुए जाएंगे, जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं। और जो सामान्य तौर पे अपनी स्टडी में लगे हुए हैं उनको भी अच्छे परिणामों की प्राप्ति के योग, बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। धनु राशि के जातकों को इनकम यानी कि आय, धनागम धनागम पूर्ण रूप से बना रहेगा, अच्छे ढंग से रहेगा, किसी प्रकार की कमी नहीं, मित्रों का सहयोग प्राप्त करेंगे। हाँ, थोड़ा सा इतना ज़रूर है कि अपने वर्क प्लेस पे आपके लिए चैलेंजेस ज़रूर हैं, वहाँ कुछ परेशानियाँ फेस आपको करनी पड़ पड़ रही हैं या पड़ सकती हैं, तो उससे आपको घबराना नहीं है। बस आपको काले कुत्ते को, काले सफ़ेद कुत्ते को दूध पिलाना है या रोटी खिलाना है, एक तो आपको ये काम करना है। और दूसरा काम आपको करना है ओम राम राहवे नमः, इस मंत्र का जाप करना है। और एक एक माला या तीन माला करें। और एक दूसरा मंत्र है ओम अंग अंगारकाय नमः, इस मंत्र का भी अगर आप जाप करते हैं एक माला या तीन माला, तो तो समझ लीजिए कि आप धनु राशि के जातक जो हैं वो सारे कष्टों से दूर हो जाएंगे। प्रिय साथियों, मैं आपसे ये भी बता दूं कि जो धनु लगन राशि के जातक हैं उनको थोड़ा पेट से संबंधित व्याधियां परेशान कर सकती हैं, तो आप अगर चाहते हैं कि आपका स्वास्थ्य बिल्कुल एकदम उत्तम बना रहे तो केले के वृक्ष की पूजा कर सकते हैं या सूखी गांठ जो होती है हल्दी की, उसकी हल्दी लेकर के वो बहते जल में प्रवाह कर सकते हैं। और घर से आप अपने घर से चांद पीली हल्दी का टीका लगा करके ही घर से बाहर निकलें तो आपके कार्य भी सिद्ध होंगे, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। आगे मकर राशि के जातकों के लिए बात करेंगे कि जो हमारे मकर राशि के जातक हैं, आपका पराक्रम जिसमें कमी बराबर बनी हुई है, आपके एनर्जी लेवल डाउन होने के पूरे संकेत ग्रहों के द्वारा मिल रहे हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि अगर आप रामचरितमानस के सुंदर कांड का पाठ करते हैं और माँ दुर्गा जी की पूजा करते हैं, दुर्गा चालीसा का पाठ और माँ दुर्गा जी की आरती और सुंदर कांड का पाठ करें और हनुमान जी की प्रतिमा पर संध्या के समय सरसों के तेल का दीपक जलाएं, ये काम करें। और एक और उपाय आपको बता रहे हैं, वो उपाय ये है कि अगर आप चाहते हैं कि भाई आपके जित भाग्य का भी आपको सहयोग मिले, सारी चीज़ें आपके पक्ष में रहें, और यूँ तो सब चीज़ें आपके कार्य क्षेत्र में भी बहुत अच्छा है, आपकी इनकम को लेकर के भी आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, बस थोड़ा बहुत यही है कि भाग्य में भी थोड़े अवरोध बना हुआ है, तो उस वो अवरोध पैदा ना हो उसके लिए आपने क्या करना है कि जिस समय आप शाम के समय जाएंगे अपने हनुमान जी की पूजा करने के लिए वहाँ पर, तो वहाँ पर ग्यारह पत्ते लेकर के पान के, पान जो होता है चबाने वाला, उसको मोली में उसकी माला बना लीजिए ग्यारह पत्तों की बांध करके, और वो हनुमान जी पर ज़रूर चढ़ा दें। साथ में मीठे का भोग लगाएं, जैसे कि बूंदी या बेसन के लड्डू, क्योंकि बेसन बूंदी या बेसन के लड्डू जैसी चीज़ें जो हैं हनुमान जी को बहुत प्रिय हैं, उसका भोग लगा करके आप प्रसाद बांटिएगा तो आपके समस्याएं दूर होंगी।
अब आगे बात करते हैं जो हमारे कुंभ राशि के जातक हैं। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि जो कुंभ राशि के जातक हैं, जिनका कि एक्वेरियस साइन है, प्रिय साथियों, जो घर परिवार के सदस्यों के साथ आपका जो मतभेद या जो तनाव या टेंशन बना हुआ है और घर के बड़े बुजुर्ग भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी बात को लेकर के आपसे खफा हैं या नाराज़ हैं या उनके क्रोध का भी आपको सामना करना पड़ रहा है आज के दिन, तो जहाँ तक हो सके कोशिश करें कि आप डायरेक्ट अपनी इन्वॉल्वमेंट उनके साथ ऐसी चीज़ों में ना रखें जिन चीज़ों को लेकर के ऐसी बात कोई ना करें कि जिनके कारण कोई वाद विवाद पैदा हो। और अगर कोई ऐसी टेंशन आती भी है तो आप वहाँ से अपने आप को अलग कर लें, दूर कर लें और शांत रहें। जितना पेशेंस रखेंगे आपके लिए उतना अच्छा रहेगा, बजाय इसके कि आप आर्गूमेंट्स करें। आर्गूमेंट्स करेंगे तनाव बढ़ेगा, आप अपने आप को उलझनों में और फंसा लेंगे। तो हमारा यहाँ पर आपसे ये विशेष तौर पे एक सुझाव है और ये सलाह भी है कि आप पेशेंस से काम लें और वाद विवादों से अपने आप को दूर रखें या दूरी बना करके रखें। जहाँ तक पराक्रम का प्रश्न है, पराक्रम आपका बहुत अच्छा है, एनर्जी लेवल बहुत अच्छा है और भाग्य का भी सपोर्ट आपको मिल रहा है साथियों। और इतना ही क्यों, देखिए सब कुछ बहुत अच्छा है, शनि महाराज की साढ़े साती का प्रभाव जरूर है, लेकिन उनके कारण एक बहुत बड़ा राजयोग भी बना हुआ है आपके चार्ट में। लेकिन वो सब चीज़ों के लिए फ़ायदेमंद तो है रा, ये राजयोग जो है शनि का, लेकिन कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा समस्या बना सकता है। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा समझदारी से काम करना है। अपने जीवन साथी के साथ आपको जो भी उनको जो भी चीज़ें हैं, जो बातचीत आपकी उनके साथ हो रही है, वो बहुत ही शांत स्वभाव के साथ करें। कोई भी एग्रेसिवनेस ना दिखाएं, कुछ भी ऐसा ना बोलें, कोई कटु वचन ना बोलें कि जिससे कि तनाव और अधिक बढ़े। इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है कि आप उनके साथ भी कटु वचन बोलेंगे और वहीं से ही एक वाद विवाद और तनाव की स्थिति पैदा हो सकती है। तो प्रिय साथियों, कुंभ राशि के जातक हैं, साढ़े साती का प्रभाव है तो उसके तो आप उपाय शनिदेव के जरूर करते रहिए, हम हमेशा बताते ही रहते हैं, वो आपको मालूम है। लेकिन आज दूसरा भी एक उपाय बता रहे हैं आपको, ताकि आपके लिए आय के साधन बने रहें, इनकम आपको होती रहे। तो उसके लिए उपाय करना है कि जल में जल में आपने केसर और हल्दी दोनों मिक्स करके उससे आपने स्वास्तिक का निशान बनाना है, जहाँ पर आप अपने पैसे रखते हैं, लॉकर जो है आपका, जिसको तिजोरी कह लें, लॉकर कह लें, जो भी चीज़ है, उसी जगह अलमीरा पे जहाँ पर आप अपने पैसे रखते हैं वहाँ पर एक स्वास्तिक का निशान जल में हल्दी और केसर मिला करके उससे करना है और नित्य प्रतिदिन उसकी पूजा करनी है। धन का आगमन आपके लिए बराबर बना रहेगा। दूसरा दूसरा कार्य आपको क्या करना है? दूसरा कार्य आपको ये करना है कि आज के दिन काली उड़द या काली तिल, ये भी भगवान शंकर जी पर जाकर के चढ़ाने हैं। इसका दान भी कर सकते हैं। और इसके दान के साथ साथ दूसरा कार्य क्या करना है? दूसरा कार्य ये भी करना है कि आप अपने बृहस्पति को मजबूत करें। बृहस्पति को मजबूत करने के लिए आपने सबसे बड़ा कार्य ये करना है कि पीली वस्तुएं जो होती हैं, पीले वस्त्र धारण करें आज के दिन, जहाँ तक हो सके पीला चंदन का टीका लगाएं मस्तिष्क पे, ये आप कार्य कर सकते हैं। और भगवान विष्णु जी की पूजा करना आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। ओम नमो भगवते श्री वासुदेवाय। और अगर पीले आसन पर बैठ करके करते हैं इस मंत्र का जाप और पीली हल्दी की माला से करते हैं तो तो आपको इसके बहुत ही शुभ परिणाम प्राप्त होंगे हर क्षेत्र में, प्रत्येक क्षेत्र में। आगे बात करते हैं मीन लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका पाई से साइन बनता है। आपके लिए मैं बताना चाहता हूं कि देखिए, चंद्रमा की जो स्थिति है, जहां अभी आपके शत्रु और आपके विरोधी से आप परेशान थे, टेंशन में थे, उनके द्वारा परेशान किए जा रहे थे, अब क्योंकि चंद्रमा की उपस्थिति रहेगी वहाँ पर, तो निश्चित रूप से इसमें कमी का एहसास आपको ज़रूर होगा, कमी का अनुभव होगा कि अब आज के दिन आपके जो विरोधी हैं वो शांत रहेंगे, ज़्यादा परेशान नहीं करेंगे। तो आपको उनसे किसी प्रकार की टेंशन की आवश्यकता नहीं है लेने की आज के दिन। इस बात को हम आपसे कहना चाहते हैं। बाकी रहा सवाल आपके वैवाहिक जीवन का, तो उसमें थोड़ी समस्याएं बन रही हैं, बनी हुई हैं। तो वैवाहिक जीवन में समस्याएं आपके ना हो और अधिक ना हो, तो उसके लिए भी उपाय आपको देंगे। बाकी आपका जो बोलचाल है, वाणी है, वो बहुत सौम्य रहेगी और उसके द्वारा ही आप सामाजिक क्षेत्र में हो, चाहे घर के में हो, हर घर परिवार में हो, सब जगह आपके प्रेम संबंध बने रहेंगे। सब लोग आपको सहयोग करेंगे, प्यार करेंगे, आपका भी प्यार सभी को मिलेगा और सहयोग भी आपकी ओर से सभी को मिलेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन का प्रश्न है तो हनुमान चालीसा का पाठ महिला जरूर करती रहें, उनकी आरती करें हनुमान जी की। और जो हमारे मीन राशि के जो पुरुष हैं, उन्होंने क्या करना है, पक्षियों को बाजरा, प्रातःकाल पक्षियों को बाजरा खिलाना है, ये आपने कार्य करना है। और तीसरा एक और छोटा सा उपाय बता रहे हैं कि ताकि आपका पराक्रम भी अच्छा बना रहे और आपके कार्य क्षेत्र में भी कोई समस्या का सामना आपको ना करना पड़े। तो मेरे प्रिय साथियों, उसके लिए आप क्या करें, उसके लिए आज आपको सिर्फ और सिर्फ इतना करना है कि पीले फल का दान मंदिर में जाकर के पुजारी जी को दिया है। पीले फल दे दें, पीले पुष्प हैं, पीले वस्त्र हैं, चावल हैं, पीली चीज़ों का दान आपको करना है। कहाँ जा कर के, किसी भी धार्मिक। अगर आप ये भी नहीं कर सकते अगर आप ये भी कार्य नहीं कर सकते तो आज के दिन आप जो धार्मिक पुस्तकें होती हैं, किसी भी प्रकार की धार्मिक पुस्तकें होनी, होनी चाहिए, उनको धार्मिक स्थल पे जाके, मंदिर मस्जिद में जाकर के या गुरुद्वारे में जाके आप उनको वहाँ पर दान करके आइए, तो आपका कार्य क्षेत्र में भी जो समस्याएं हैं वो भी नहीं आएंगी, वो भी दूर होंगी। प्रिय साथियों, ये था आप सभी जो बारह राशियों के जातक हैं, मेष से लेकर और मीन तक, उनका दिनांक 16 मई सन 2024 दिन गुरुवार विक्रम संवत 2081 का दैनिक राशिफल। यदि आपको ये दैनिक राशिफल पसंद आया है साथियों तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे दूसरों के साथ तो वे भी इसका लाभ ले सकेंगे इस जानकारी का। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि अगर आप चाहेंगे, चाहते हैं कि भाई आने वाले समय में जो भी हमारे वीडियोज़ एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे भी समय रहते हुए विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ और आप उन सभी वीडियोज़ का लाभ उठा पाएँ, तो फिर आपको उसके लिए दबाना होगा बेल आइकन। जी हाँ, तो साथियों, इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शकगणों से, व्यूअर्स से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।